हेलो friends, मैं GYAN VARDHAN dhanbad jharkhand इंडिया से आप सभी व्यूअर्स का अपने चैनल Gyan Speaks ज्ञान बोलता है मैं एक बार फिर से तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज बहुत उल्लास और उमंग का दिन है। आज हम अपनी पत्नी, अपने बच्चे और अपने मित्र मोहन मंडल और उनके परिवार के साथ picnic मनाने का प्रोग्राम बनाए हैं। हम लोग अपनी नई car, जो आपको पता है हमने कल ही परचेज़ की थी संक्रांत के अवसर पे, उसी car से हम लोग maithon Dam जा रहे हैं आज picnic मनाने के लिए। सुबह ही से सारे बच्चों में बहुत ही उमंग था, उल्लास था, सारे लोग उत्साहित हैं और हम लोग धीरे-धीरे maithon की ओर बढ़ते जा रहे हैं और बहुत जल्द हम maithon Dam पे पहुंचेंगे, फिर वहां का मनोरम दृश्य का आनंद लेंगे। car धीरे-धीरे डैम की ओर बढ़ती चली जा रही है। देखिए हम डैम पहुंच गए हैं। जस्ट अभी car से हम लोगों ने उतरा है नीचे। ये हमारी car जिसको आप पहचान रहे होंगे, हम लोगों ने अभी-अभी car से नीचे उतरा है। हमारे पत्नी बच्चे भी दूसरे car से हैं, वो अभी जस्ट पहुंचने वाले हैं। देखिए car की कतार लगी हुई है, भीड़ लगा हुआ है, सारे सैलानी यहाँ पे picnic मनाने के लिए उपस्थित हुए हैं। Corona काल में नौ महीने से हर कोई अपने घर में कैद था, बंद था। अब कुछ ढील मिली है, कुछ सोशल डिस्टेंसिंग और कुछ नियमों का पालन के साथ picnic मनाने का आनंद ही कुछ और है। काफ़ी सिक्योरिटी गार्ड्स भी दिख रहे हैं चारों तरफ। मैं अपने मित्र के साथ डैम की ओर धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा हूँ। दूर देखिए गोलगप्पे पे भी लोग अपना आनंद ले रहे हैं, कुछ लोग गोलगप्पे खा रहे हैं, कुछ बच्चे खेलते हुए नजर आ रहे हैं। ये हर्ष है, मोहन मंडल जी हमारे मित्र का बेटा, वह भी एंजॉय कर रहा है। हम लोगों को पता नहीं बहुत सी बातें करते हुए, राजनीति की बातें करते हुए डैम की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। काफ़ी भीड़ है, धूप काफ़ी अच्छी निकली हुई है, हल्का हल्का गर्मी भी लग रहा है। तो ठंड के इस मौसम में धीमी धीमी धूप का आनंद लेते हुए बहुत मज़ा आ रहा है। हम लोग बहुत खुश हैं, काफ़ी दिनों के बाद आज बाहर आए हैं। कुछ लोग सिलेंडर्स लेकर के खाना बनाने की भी तैयारी कर रहे हैं। हम लोगों ने सिलेंडर्स वगैरह नहीं लाया है, खाना बनाने की तैयारी हम लोगों ने नहीं की है। हम लोगों ने सोचा है कि आज full day only enjoyment, enjoyment और enjoyment. देखिए हमारा पूरा परिवार भी इधर पहुंच गया है। हमारी पत्नी आगे चल रही हैं, पीछे मोहन मंडल जी की पत्नी है, उनका बेटा है, उनकी बेटी है। ये सारे लोग अब पहुंच गए हैं। ये लोग भी धीरे-धीरे डैम की ओर बढ़ रहे हैं। दूर आपको एक सूर्य मंदिर भी दिख रहा होगा, जिसके तरफ मैं धीरे-धीरे आगे की ओर बढ़ रहा हूँ। इधर आइसक्रीम वाले भी अपना ठेला लगाए हुए हैं, आइसक्रीम बेच रहे हैं। काफ़ी अच्छा, काफ़ी मनोरम दृश्य है। काफ़ी दिनों के बाद इस दृश्य को आँख से देख के आँख को काफ़ी ठंडक पहुँच रही है। ये मंदिर सूर्यदेव का मंदिर है। जितने भी सैलानी यहाँ पे आते हैं वो यहाँ पे एक बार मत्था टेकने ज़रूर जाते हैं, देवता का दर्शन ज़रूर करते हैं।
आज जनवरी महीने का रविवार है, छुट्टी का दिन है, तो सारे लोग picnic मनाने निकल लिए हैं। और maithon Dam से अच्छा picnic का स्पॉट मेरे हिसाब से तो dhanbad में नहीं है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग maithon Dam पे आते हैं, पूजा करते हैं, डैम का आनंद लेते हैं। अब सब लोगों की इच्छा हुई कि भाई काफ़ी देर हो गया है, क्यों ना चाय पिया जाए। तो देखिए हम लोगों ने चाय का ऑर्डर दे दिया है, चाय सामने बन रही है, दूध को डाला जा चुका है। चाय वाले लोग भी हैं, इनसे भी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी, तो ये लोग भी Corona काल की वजह से काफ़ी परेशान थे, सैलानी यहाँ पे नहीं आते थे। अभी सैलानियों की भीड़ है तो इनकी भी कमाई होने लगी है। बहुत अच्छा लग रहा था। देखिए चाय बन करके अब तैयार हो गया है। अब ये कप में डाल करके हम लोगों को दिया जाएगा और हम लोग अब चाय की चुस्की लेते हुए भीनी भीनी धूप में आनंद उठाएंगे। हमारे बच्चे और मोहन मंडल के बच्चे कहीं दूर खेल रहे हैं, कूद रहे हैं। हम लोगों ने तय किया अपने दोस्त के साथ कि पहले चाय की चुस्की ली जाए, उसके बाद कुछ boating करने का इरादा हो। तो देखिए अब हम लोगों ने बोट पे बैठ गए। boating का अपना ही मज़ा है। जितने भी लोग आते हैं maithon Dam में वो boating ज़रूर करते हैं।
हो गया, हो गया।
boating का यहाँ का आनंद अपना ही है।
डॉन।
दूर एक island पे काफ़ी देर तक बोट चलने के बाद वहाँ पे जाता है। बहुत सस्ते रेट में यहाँ पे boating हो जाती है। मात्र छः सौ रुपये में एक बोट मिल जाता है, जिसमें आप सात से आठ आदमी बैठ लो और पूरी आनंद उठाओ। देख रहे होंगे आप बगल में दूसरी बोट भी जा रही है, उधर तीसरी बोट दिखाई दे रही है। चारों तरफ बोट ही बोट है, पानी ही पानी है। और दूर एक आपको pump house दिख रहा होगा, उसके नज़दीक पहुंच करके हम आपको उसकी डिटेल में उसके बारे में भी बताएंगे कि वह pump house क्या है, बीच पानी में क्यों बना हुआ है, उसका क्या तात्पर्य है। अब हमारी पत्नी उस साइड से उठ के बोट वाले ने कहा कि आप बीच में आ जाइए, शायद नाव का संतुलन थोड़ा सा बिगड़ रहा था, तब वो बीच में बैठ गई हैं। देखिए कितना खूबसूरत दृश्य है, कितना मनोरम दृश्य है। यह देख करके खुशी का ठिकाना नहीं है। मेरा तो खैर दिल गदगद हो रहा है। सारे बच्चे उल्लास में हैं, हमारी पत्नी, बच्चे, नाव वाला आपको दिख रहा होगा वह चाकू चला रहा है। अब देखिए हम लोग ठीक pump house के ऊपर पाइप के नीचे से हमारा बोट गुजर रहा है। इस pump house के बारे में आपको बता दें कि ये वही pump house है जिससे पूरे dhanbad की सप्लाई होती है। नगर निगम से जितने भी घर में पाइपलाइन बिछी हुई है, सबका पानी यहीं से फिल्टर होकर के जाता है। ये काफ़ी पुराना pump house है जो पूरे dhanbad के आबादी की प्यास बुझाता है। दूर देखिए दो नाव आपको छोटी-छोटी जो दिख रही है वो बेसिकली हमसे काफ़ी दूर है, इसलिए वह छोटी दिख रही है। और सब लोग एक टापू पे जाएंगे, वहाँ पे थोड़ी देर रुकते हैं, फिर उस टापू से जो है वापस इसी नाव से जहाँ से स्टार्ट किए हैं वहीं पे हम लोग वापस चले आएंगे। वो टापू आपको दूर दिख रहा होगा जिस टापू पे हम लोग जाने का प्रयास कर रहे हैं। हमने नाव वाले से जानने की कोशिश की कि कितनी गहराई होगी पानी की, तो अगले का कहना है तकरीबन 50 फीट की गहराई है। यह देखिए हम लोग टापू के पास पहुंच गए हैं। इसी टापू पे हम लोग थोड़ी देर विश्राम करेंगे, थोड़ी देर घूमेंगे, विचरण करेंगे, उसके बाद हम लौटेंगे। अब देखिए लौटने की प्रक्रिया अपनी शुरू हो रही है। अब हम लोग वापस जो है जहाँ से स्टार्ट किए थे वहीं पे जाएंगे। यह मेरा बेटा है, लौटने के बाद गोलगप्पा का आनंद ले रहा है। तो ये हमारा picnic समाप्त हो रहा है। हम अब अपने घर की तरफ लौट रहे हैं, पर पेट में चूहा कूद रहा है। खाने की व्यवस्था हमें करनी है, क्योंकि खाने की तैयारी हम करके यहाँ नहीं आए हैं। चिप्स और गोलगप्पे से तो पेट भरेगा नहीं, तो हम लोगों ने तय किया कि निरसा में हमारे एक मित्र का होटल है फूड कैसल, बहुत ही अच्छा खाना यहाँ पे मिलता है। तो हम लोगों ने तय किया कि आज का भोजन, दिन का भोजन हम लोग यहीं करेंगे। ये Corona काल में काफ़ी दिनों तक ये होटल बंद था, अब वापस एक बार फिर से चालू हो गया है फूड कैसल निरसा में। देखिए पूरा परिवार भोजन पे जैसे टूट पड़ा हो, भोजन का आनंद ले रहा है। हर कोई सुबह से खाया नहीं था, मैं भी जोर से खा रहा हूँ। हमारे मित्र मोहन मंडल जी देखिए खा के कितना प्रसन्न हो रहे हैं, कितना स्वादिष्ट भोजन है कि इनके खुशी का ठिकाना नहीं है।
और ये वाला रिकॉर्ड पापा
मेरा बेटा दूर से हमें भी कह रहा है कि पापा आप भी मुस्कुराइए, तो चलो हम भी थोड़ा मुस्कुरा लेते हैं और खाने का आनंद लेते हैं।
स्माइल आप सेलिब्रिटी हैं।
बहुत ही अच्छा खाना था, बहुत ही मज़ा आया।
और हम आपके मम्मी
हम लोगों ने खूब खाया, हमारी पत्नी भी खा रही हैं, लेकिन थका हुआ लग रहा है इनका चेहरा, थकान हो गया है।
मम्मी।
अब हम लोग भोजन करने के बाद अपने घर की ओर प्रस्थान करेंगे। ये हर्ष मोहन जी का बेटा खाना खा के पहले ही निपट चुका है। मोहन जी अभी भी खा रहे हैं, मैं अभी भी खा रहा हूँ। तो खाना तकरीबन हम लोगों का अब समाप्त हो गया है। अब हम लोग यहाँ से अपने घर की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। देखिए सूर्य की रोशनी अब कम होती जा रही है, शाम होने वाला है और हम लोग अब घर की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को इनेबल कर दें। धन्यवाद।
अभी शांत अभी रिकॉर्ड हो।